ओके मेरे प्यारे बच्चों, चलो तो क्या आप लोगों ने थ्री डी सीरीज के इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को ऑब्जर्व किया? क्या आप लोगों ने थ्री डी सीरीज के नाम को ऑब्जर्व किया? क्या आप लोगों ने थ्री डी सीरीज के ट्रिक को ऑब्जर्व किया? हमारी वाली जो ट्रिक थी प्यारी वाली सुंदर थी वंदना कुमारी, मांगा फिर करोड़ों का नेकलेस तो छुप गया उसका जानू, ये वाली हमारी ट्रिक थी। अब गाइज हम लोग ये ट्रिक कंप्लीट करने के बाद अब हम लोग हमारे अगले एलिमेंट्स की तरफ चलते हैं। अब हम लोग हमारे अगले एलिमेंट्स की तरफ चलते हैं। सो गाइस अगले एलिमेंट के इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को हम लोग यहाँ पर याद करते हैं। पहले हम लोग इसकी, अम, ट्रिक देख लेते हैं जो बड़ी ऑसम लगती है मुझे। वाई यानी वाइट्रियम के लिए हम यूज करते हैं यारी जरा, थोड़ा मोटा हो गया ये, तो यारी जरा निभाना, यारी जरा निभाना मौत, यारी जरा निभाना मौत तक, ये आपके पहले चार के नाम हो गए, yttrium, zirconium, niobium, molybdenum and technetium. ठीक है प्यारे बच्चों, ये आपके इन एलिमेंट्स के नाम हो गए। आप यहां पर चाहें तो इन एलिमेंट्स के नाम देख सकते हैं, yttrium, zirconium, niobium, molybdenum and technetium. ठीक है प्यारे बच्चों, यहां तक किसी भी तरीके की कोई दिक्कत ना हो। इसके बाद में आपके पास में जो नाम आएंगे, थोड़ा सा मैं इसको जूम इन करूं या जूम आउट करूं तो आपको जूम आउट करने पर ये बढ़िया तरीके से क्लियर दिख रहा है। मैं इसको पहले ऐसा वैसा कर देता हूं। हाँ, तो मेरे प्यारे बच्चों, क्या आप लोगों को यहां तक की ट्रिक क्लियर हो गई? तो यारी जरा निभाना मौत तक, Y Z R M B N B M O N T C. इसके बाद दूसरी जो ट्रिक है मेरे प्यारे बच्चों, इसके बाद जो दूसरी ट्रिक है वो एक अलग तरीके की ट्रिक है। मतलब आपको टेक्नीशियम तक, यहां तक आपको ये ट्रिक यूज करनी। फिर अगले पांच के लिए क्या यूज करेंगे, आर यू रूठी, आर एच रहेगी, रूठी रहेगी, पी डी, पी डी के लिए हम यूज करेंगे परी डार्लिंग, तो रूठी रहेगी परी डार्लिंग। ए जी, ए जी को हम लोग एक बार याद करेंगे। जैसे साउथ इंडियन एक्सेंट में यूजुअली एक को एक बार, एग, अय्यो अय्यर, हमारा वो अ, अय्यर भाई नहीं है तारक मेहता वाला, अय्यो जाडलाल, तुम एक बार मेरी बात सुनो, एक बार, एग, एग, इसलिए ए जी को हम याद करेंगे एक बार C D, Cadbury तो खिलाओ, एक बार कैडबरी तो खिलाओ। तो गाइस हमारी ट्रिक क्या है? हमारी ट्रिक है रूठी रहेगी परी डार्लिंग, एक बार कैडबरी तो खिलाओ। तो R U R H P D A G and C D. अब गाइस इस फोर डी सीरीज के अगर हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को ध्यान से ऑब्जर्व करें तो आप खुद इस चीज को देख रहे हैं कि इन सब के अंदर के आर यानी क्रिप्टॉन नाम की नोबल गैस बना रखी है। भाई देखो, जैसे यहां पर मैंने आप लोगों को सिखाया था कि आप यहां पर सबके लिए ए आर कॉमनली यूज करेंगे। A R is argon, argon एक नोबल गैस होती है। ठीक उसी प्रकार क्रिप्टॉन मेरे प्यारे बच्चों, क्रिप्टॉन भी एक नोबल गैस होती है। इस क्रिप्टॉन का मतलब होता है कि इन सारे डी ब्लॉक एलिमेंट में जो इनर ऑर्बिटल इलेक्ट्रॉन है, जो वैलेंस शेल के अंदर के शेल के इलेक्ट्रॉन्स हैं, उतने ही इलेक्ट्रॉन्स आपको इस क्रिप्टॉन नाम की नोबल गैस के अंदर भी मिलेंगे। जिस प्रकार हमने यहां पर देखा था कि scandium, titanium, vanadium, chromium, manganese, iron, cobalt, nickel, copper, zinc, इन सब के अंदर ये आपके वैलेंस शेल और पेनल्टीमेट ऑर्बिटल के इलेक्ट्रॉन्स हैं। फोर एस आपका वैलेंस शेल है और थ्री डी क्योंकि बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट कर सकता है, उसके पास में कैपेसिटी होती है बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट करने की, इसलिए हम इसको अलग लिखते हैं। इन दोनों को छोड़ के अगर मैं बाकी के इलेक्ट्रॉन्स को ध्यान से ऑब्जर्व करूं तो ये सारे अंदर के शेल के जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ये सारे के सारे अठारह होते हैं, एटीन, और एटीन इलेक्ट्रॉन्स आर्गॉन में देखे गए। ठीक उसी प्रकार अगर आप फोर डी सीरीज के एलिमेंट्स देखें तो फोर डी सीरीज के एलिमेंट्स के अंदर भी मेरे प्यारे प्यारे गुलजारी लालो, मेरे बच्चों, मेरे बकड़ों, मेरे लाडलो, अगर आप इनको देखें ये, तो ये सारे बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट करेंगे, लेकिन बाकी के जितने भी इनर शेल इलेक्ट्रॉन्स हैं वो सारे के सारे इनर शेल इलेक्ट्रॉन्स क्रिप्टॉन की तरह होंगे। क्रिप्टॉन में जितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे उतने इलेक्ट्रॉन्स आपको इसके अंदर भी देखने को मिलेंगे। क्या ये बात समझ में आ रही है? कोई दिक्कत मेरे प्यारे बच्चों? पक्का हंड्रेड परसेंट क्लियर? ग्रेट। तो अब हम लोग इसके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में एक बात ध्यान रखेंगे, क्योंकि ये थ्री डी सीरीज के बाद में फोर डी सीरीज आ रही है। तो अगर आप थ्री डी सीरीज में आर्गॉन यूज कर रहे हो तो फोर डी सीरीज में आर्गॉन के बाद वाली नोबल गैस क्रिप्टॉन यूज करोगे। हो गया, कितना आसान हो गया, मतलब क्रिप्टॉन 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 लिख दिया। अब आपके फोर डी सीरीज का जो जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है वो मैं इसको रब करके लिखूंगा। So the general electronic configuration of four D series, आपके फोर डी सीरीज का जो जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है अब वो चेंज होकर हो जाएगा क्रिप्टॉन, यानी कि के आर। क्रिप्टॉन के बाद में आप लिखेंगे four D one two ten and five S and five S one से two is the general electronic configuration of your four D series. अब वाइट्रियम से शुरू करो, देखो वाइट्रियम के अंदर हमने फाइव एस में दो इलेक्ट्रॉन रख दिए, फोर डी में वन रख दिया, फिर इसके फाइव एस में दो इलेक्ट्रॉन रख दिए, इसके फोर डी में टू रख दिए। लेकिन गाइज यहाँ पर एन बी में, एन बी में एक अलग ही केस हमें देखने को मिल रहा है, इसके अंदर फाइव एस में one electron and four D में फोर इलेक्ट्रॉन। तो ये थोड़ा सा हमारे सामने एक एक्सेप्शनल केस आया। देन फाइव एस में वन एंड फोर डी में फाइव, मॉलिब्डेनम, ये तो आप सब लोगों को क्लियर हो गई। देन यहाँ पर फाइव एस में वन, फोर डी में सिक्स, फाइव एस में वन, फोर डी में सेवन, फाइव एस में वन, फोर डी में नाइन, फाइव एस में जीरो एंड सारे के सारे पी डी के अंदर। फाइव डी में, फाइव एस में वन, फोर डी में टेन, फाइव एस में टू, फोर डी में टेन। अब आपके मन में सवाल आया होगा कि सर ये कॉन्फ़िगरेशन बड़ा अजीब है, क्या हमें याद करना है? नहीं, याद करने की कोई जरूरत नहीं है। फोर डी सीरीज के इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को आपको याद करने की कोई जरूरत नहीं है। सिर्फ कॉन्फ़िगरेशन आपको थ्री डी सीरीज का याद रखने जो प्रॉपर पैटर्न पर है। इसके अंदर प्रॉपर पैटर्न फॉलो नहीं हो रहा है क्योंकि बेटा जैसे जैसे आप सीरीज में नीचे की ओर जाते हो इनका साइज बढ़ता है, इनके अंदर four F orbital, five D orbital, बहुत सारे ऑर्बिटल्स आ जाते हैं, तो कुछ तो भी इनके अंदर पैटर्न चलता है। तो we don't have to learn that, ये मेरी गारंटी है, आप इसको मत याद करो। बस आप लोगों को एक जनरली नॉलेज के लिए चीज बता रहा हूं कि हाँ भैया हमको नॉलेज मिल गया, हमको पता चल गया कि ये ऐसा होता है। ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लो, स्क्रीनशॉट ले लो। फिर हम लोग चलते हैं फाइव डी सीरीज की तरफ। फाइव डी सीरीज की तरफ मैं ये मिटाऊंगा, मैं ये मिटाऊंगा, फिर मैं फाइव डी सीरीज कर लूंगा, इसलिए मैं आपको स्क्रीनशॉट लेने के लिए बोल रहा हूं। स्क्रीनशॉट ले लो। चलिए ग्रेट। अब हम लोग चलते हैं हमारे फाइव डी सीरीज की तरफ। अब हम लोग यहाँ पर देखेंगे कि हमारी जो फाइव डी सीरीज के एलिमेंट्स हैं इनका हम लोग, अम, नाम कैसे याद रखते हैं। देखो
जैसा मैंने आप लोगों को टर्म वन के लिए रेकमेंड किया था, term 2 के लिए भी मैं आपको सेम बुक ओसवाल गुरुकुल की chemistry chapter wise objective and subjective book recommend कर रहा हूँ। टर्म 1 में मैं आपको ये बुक को रेकमेंड करने में थोड़ा लेट हो गया था क्योंकि ये बुक मार्केट में थी एंड जब मैंने इस बुक को चेकआउट किया तो मुझे बहुत औसम लगी। मैंने पूरी सैंपल पेपर सीरीज भी इस बुक के ऊपर बेस्ड पढ़ाई थी टर्म वन की, अगर आपको याद हो तो। गाइस term 2 स्टार्ट हो चुका है, अब टाइम आ गया है कि हम लोगों के पास में ये बुक होनी चाहिए, क्योंकि इस बुक के अंदर 900 से ज़्यादा प्रैक्टिस क्वेश्चन पेपर्स हैं। एनसीईआरटी के, सीबीएसई के बिल्कुल नए पैटर्न पर फोकस्ड है। इसके अंदर आपको एमसीक्यूज भी मिलेंगे, केस स्टडी, असर्शन रीजन भी मिलेंगे, एनसीईआरटी, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर्स के सारे क्वेश्चन के आपको सॉल्यूशंस मिल जाएंगे, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर भी इसके अंदर इंक्लूडेड है। तो गाइस इस बुक को अगर आपको ऑनलाइन परचेस करना है तो मैंने आपको इसका लिंक जो अमेजॉन पर अवेलेबल है वो मैंने आपको इसके अंदर दे दिया है। लिंक पर क्लिक करके आपको ऑलमोस्ट ओसवाल की सारी किताबें इसके अंदर मिल जाएगी। केमिस्ट्री के अलावा अदर सब्जेक्ट्स भी इसमें रेफर कर सकते हैं। टेंथ के स्टूडेंट्स है, नाइन्थ के स्टूडेंट्स है तो आप वो भी रेफर कर सकते हैं। गाइस इनका टेलीग्राम लिंक जिसके अंदर ये free data, free mock test, study material वगैरह अपलोड करते रहते हैं। आपको एग्जाम के लिए प्रिपरेशन करने के लिए बहुत सारा फ्री डेटा मिलता रहता है। तो गाइस ये दोनों टेलीग्राम लिंक का भी मैंने, अ, दोनों चैनल्स का लिंक टेलीग्राम का मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दिया है। एक बार Telegram channel भी इनका ज्वाइन कर लीजिए। तो Gravity Circle से आपको मैं पूरा 100% प्रिपेयर कर रहा हूँ। हम ओसवाल की से, अ, सैंपल पेपर वगैरह की सीरीज लाकर प्रैक्टिस भी करते रहेंगे और, और ज़्यादा प्रैक्टिस के लिए आपके पास में अगर ये हैंडबुक आ गई, अगर आपके पास में वाली बुक आ गई तो गाइज आपके एग्जाम में 90% प्लस कहीं नहीं गए। तो देर किस बात की, इस लिंक को जरूर चेकआउट कर लेना।
इसकी ट्रिक क्या, एल ए लेंथेनम, लेंथेनम की ट्रिक है ला, एच एफ हैफनियम हफ्ता, ला हफ और टी ए से बन जाएगा ता, तो ये क्या हो गया हफ्ता, ला हफ्ता। वो गुंडे लोग हफ्ता वसूली नहीं करते, ला बड़ा चलो बड़ा खर्चा निकालो, चलो ला हफ्ता निकालो, हे बड़ा हफ्ता निकाल, प्रोटेक्शन मनी हफ्ता निकाल हफ्ता, तो ये वो हफ्ता है। तो ला हफ्ता डब्ल्यू से हो जाएगा वरना टंगस्टन, ला हफ्ता वरना R E, R E element की ट्रिक हम याद करेंगे रेणु, ला हफ्ता वरना रेणु ओ एस ऑस्मियम को हम याद रखेंगे, और I R, I R से हम याद रखेंगे ईरा, ईरा या इंदिरा, जो तुम्हारी याद, जो तुमको अच्छी लड़की लगे। तो ला हफ्ता वरना रेणु और इंदिरा पीटी पीटेंगी, मतलब दोनों गुंडी है ये। हम लोग सोच रहे थे कि गुंडे हफ्ता वसूली कर रहे हैं, लेकिन यहां पर हफ्ता वसूली तो गुंडिया कर रही है। तो ट्रिक क्या है, ला हफ्ता वरना रेणु और इंदिरा पीटेंगी ए you gold, और तू एच जी हग देगा। <laughs> सर आप तो अश्लीलता पे उतर आए। अबे हग देगा, हग देगा भाई। हग दो प्रकार के होते हैं, एक तो जादू की झप्पी वाला हग, तो या तो तुम वो हग दे दो, या तो फिर वो वाला हग जो हम रोज सुबह करते हैं। तो ट्रिक भैया तुम्हारे ऊपर है। तो ला हफ्ता वरना रेणु और इंदिरा पीटेंगी और तू हक देगा, तो ये भाई आपकी ट्रिक है।
यहां पर क्रिप्टॉन के बाद जो अगली नोबल गैस आती है जेनॉन, आप इन सब के अंदर जेनॉन को ऑब्जर्व कर रहे हैं, लेकिन आप इसके अंदर एक नया पॉइंट भी ऑब्जर्व कर रहे हैं कि यहां पर फोर एफ फोर्टीन इलेक्ट्रॉन्स भी आप लोगों को दिखाई दे रहे हैं, यानी जेनॉन के बाद में आपको लेंथेनम छोड़कर बाकी सारे एलिमेंट्स में फोर एफ फोर्टीन भरना है। फिर आप यहां पर देखिए six S two, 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 इन दोनों में सिक्स एस वन हो गया ताकि ये अंदर वाले ऑर्बिटल को सेटिस्फाई कर सके। Five D one, D two, D three, D four, D five, D six, D seven, D nine, D ten, D ten. इसका फिर भी इजी है, इसका उटपटांग है। लेंथेनम, लेंथेनम या मैं कहूँ फाइव डी सीरीज के कॉन्फ़िगरेशन याद करना और इजी है, ठीक है। तो अगर आपसे कोई बोलता है कि भैया मुझे जनरल कॉन्फ़िगरेशन बताओ फाइव डी सीरीज का, तो फाइव डी सीरीज का जनरल कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा? कुछ भी नहीं। फाइव डी सीरीज का जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में आप नोबल गैस लिख दो जेनॉन, जेनॉन के बाद में आप लिख दो four F fourteen, four F fourteen के बाद आप फाइव डी में वन टू टेन कर दो और सिक्स डी, सिक्स डी के, अ, सिक्स एस के अंदर, सॉरी सिक्स एस के अंदर आप वन टू टू कर दो। क्या है बात समझ में ही प्यारे बच्चों? तो बहुत ईजी है configuration, it's not a big deal, configuration is not a big task, इसमें आपको टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं है। मैं बस आपको जो बोल रहा हूं आप बस मेरी बात पर भरोसा करो और थ्री डी सीरीज को पढ़ के चलो, थ्री डी सीरीज से कॉन्फ़िगरेशन याद करके चलो। बाकी फोर डी और फाइव डी सीरीज के नाम की ट्रिक मैंने आपको सिखा दी, थोड़ा बहुत अंदाजा रखो। हाँ, क्वेश्चन कहाँ आता है? अगर कभी बहुत बुरी किस्मत रही, बहुत बुरी किस्मत रही अगर आपकी, तो गाइज आप लोगों को जो सवाल कॉन्फ़िगरेशन पर आएगा वो आएगा पीडी, पैलेडियम। क्या सवाल आएगा? पैलेडियम एक ऐसा एलिमेंट है, एक ऐसा मेटल है जिसका फाइव एस खाली होता है, ये आपको याद रखना है, दैट्स इट, ठीक है। बाकी अगर आप इसमें भी ट्रिक निकाले तो आप ट्रिक निकाल सकते हो। देखो कैसे, वाइट्रियम और जिरकोनियम में नॉर्मल चल रहा है, एस भरा हुआ है, इसके वन और इसके टू, फिर N B, M O, T C, R U, R H, इन अगले एक दो तीन चार और पांच एलिमेंट्स में, पांच मेटल में फाइव एस एक एक भरा हुआ है और एन बी में फोर फाइव सिक्स सेवन और एट है। फिर उसके बाद में पी डी में ये जीरो हो गया, ये टेन हो गया। फिर उसके बाद में आखिरी के दो में फाइव एस में एक में वन है, एक में टू है और दोनों में टेन टेन है। तो अगर आप ट्रिक लगा के याद करना चाहो, लॉजिक लगा के याद करना चाहो तो वेल एंड गुड, नहीं चाहो तो और बढ़िया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। So this completes our electronic configuration. अब गाइस आगे बढ़ते हैं।
और गाइस हम लोग स्टार्ट करते हैं हमारे, अ, डी ब्लॉक एलिमेंट्स की फिजिकल और we can say general properties. तो गाइस अब आप लोग सब मेरे साथ में मिलकर हेडिंग डालेंगे the general properties, general properties, general properties of transitional metals, general properties of transitional metals. आपके ट्रांजिशनल मेटल्स की हम लोग यहां पर जनरल प्रॉपर्टीज डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, जनरल प्रॉपर्टी हम लोग यहां पर डिस्कस करने वाले हैं। इसमें गाइस जो सबसे पहली प्रॉपर्टी है वो हम डिस्कस करने वाले हैं इनकी फिजिकल प्रॉपर्टी। जो हमारे फर्स्ट प्रॉपर्टीज हैं वो हम डिस्कस करने वाले हैं इनकी physical properties, physical properties. Now guys physical properties में अगर मैं आपके साथ में डिस्कस करूं तो आप देखो आपके सामने, आ, एक प्रॉपर पेज खुला हुआ है जिसमें कुछ कुछ लिखा हुआ है। ये समझाने से पहले मैं आपको एक जनरल चीज बता दूं। भाई मुझे एक बात बताओ, आपके ये ट्रांजिशन मेटल, आपके डी ब्लॉक मेटल, मेटल है? हाँ सर। तो मेटल के अंदर वो सारी प्रॉपर्टी होगी जो तुम्हारे मेटल की होती है। कैसी भाई? दे आर हैविंग, uh, कंडक्टिविटी, इनका कंडक्टिव नेचर होता है, इनके पास में सोनोरस प्रॉपर्टी होती है, ये मेलिएबल होते हैं, ये डक्टाइल होते हैं, they are malleable, they are ductile. इनके पास में हाई टेंसाइल स्ट्रेंथ होती है, they are having high tensile strength, इनकी टेंसाइल स्ट्रेंथ एकदम हाई होती है, एकदम मजबूत होती है, एकदम कड़क होते हैं। मेरे प्यारे बच्चों ये सारी बात आपको पता ही होगा। देन उसके अलावा, अ, थर्मल कंडक्टिव नेचर के भी होते हैं, गर्म थर्मल कंडक्टिविटी भी इनके पास में होती है। तो ये सब इनकी जनरल प्रॉपर्टीज होती है। लेकिन गाइज यहां पर मैं आपकी नजर एक इंपॉर्टेंट चीज पर वापस पीछे ले जाके डलवाना चाहूंगा। फिजिकल प्रॉपर्टी पढ़ने से पहले मैं एक इंपॉर्टेंट चीज आपको करवाना चाहूंगा। जरा यहां पर आप एक चीज पर फोकस मारो। अगर आपको याद हो तो पिछले लेक्चर में मैंने आप लोगों को डी ब्लॉक एलिमेंट की एक जनरल डेफिनेशन करवाई थी और मैंने आपसे कहा था कि डी ब्लॉक एलिमेंट मेरे प्यारे बच्चों वो एलिमेंट होते हैं that have incomplete d orbital. इन लोगों के डी ऑर्बिटल्स इनकम्प्लीट होते हैं।
क्यों इनकम्प्लीट होते हैं? क्योंकि इनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन भरने का तरीका अजीब होता है। भाई एस ब्लॉक और पी ब्लॉक में क्या देखा गया कि एस ब्लॉक और पी ब्लॉक के अंदर हम लोग हमारा आखिरी इलेक्ट्रॉन या तो एस ऑर्बिटल में रखते हैं या तो पी ऑर्बिटल में रखते हैं। लेकिन डी ब्लॉक के अंदर आते वक्त हमने ये देखा कि हम हमारे इलेक्ट्रॉन को पहले एक वैलेंस ऑर्बिटल में भरते हैं और इसके भरने के बाद हम वापस से अंदर की ओर जाकर फिर पेनल्टीमेट ऑर्बिटल यानी वैलेंस शेल के अंदर वाले शेल में, वैलेंस ऑर्बिटल के अंदर वाले ऑर्बिटल में हम इलेक्ट्रॉन भरते हैं। मतलब पहले हमने इलेक्ट्रॉन वन में रखा, टू में रखा, थ्री में रखा, फोर में रखा और फोर में रखने के बाद हम वापस से अंदर आ गए। इसका मतलब यह है कि थ्री डी ऑर्बिटल में आपने जो इलेक्ट्रॉन रखे हैं क्या वो वैलेंस इलेक्ट्रॉन है? नहीं, वैलेंस इलेक्ट्रॉन तो आप फोर एस में रखोगे। तो हम यहां पर यह नहीं बोल सकते कि डी ब्लॉक एलिमेंट्स ऐसे एलिमेंट होते हैं जिनमें आखिरी इलेक्ट्रॉन या वैलेंस इलेक्ट्रॉन आप डी ऑर्बिटल में रखते हो, वरना फिर डेफिनेशन गलत हो जाएगी, क्योंकि वैलेंस इलेक्ट्रॉन तो वैलेंस ऑर्बिटल में रखेंगे फोर एस में। देयरफॉर हम यहां पर डी ब्लॉक एलिमेंट को ऐसे जस्टिफाई करते हैं कि डी ब्लॉक एलिमेंट ऐसे एलिमेंट होते हैं जिनका डी ऑर्बिटल इनकम्प्लीट होता है। दैट मींस आपने क्या करा, पहले आपने वैलेंस फोर एस ऑर्बिटल यानी आपने वैलेंस एन एस ऑर्बिटल के अंदर पहले आपने इलेक्ट्रॉन रखा और इसमें इलेक्ट्रॉन रखने के बाद आप वापस अंदर गए और अंदर जाकर आपने डी ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन रखा, मतलब पहले बाहर रखा फिर अंदर रखा। अब डेफिनेटली अगर ये आप भर चुके हो तो ये डेफिनेटली इनकम्प्लीट रहेगा, इसीलिए हमने इसको डी ब्लॉक एलिमेंट बोला। लेकिन जब आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखने जाते हो तब आप लोगों के सामने एक बड़ा अजीबोगरीब फैक्टर सामने आता है कि जब आप जिंक को ऑब्जर्व करते हो तो जिंक के अंदर 30 इलेक्ट्रॉन्स होने के साथ साथ इसका डी ऑर्बिटल फुली फिल्ड होता है। इसका डी ऑर्बिटल आप लोगों को फुल्ली फिल्ड दिखाई देता है, आपको ये ऑर्बिटल पूरी तरीके से भरेला भरेला दिखाई देता है। जब आप कैडमियम पर आते हो तो भी सेम सिचुएशन होती कि इसका भी डी ऑर्बिटल पूरी तरीके से भर गया। जब आप मरकरी पर आते हो तो आप देखते हो कि इसका भी डी ऑर्बिटल पूरी तरीके से भर गया। दैट मीन्स आपके पास में यहां पर एक इंपॉर्टेंट फैक्टर आ गया है, आपके पास में यहां पर एक इंपॉर्टेंट फैक्टर आ गया जो मैं यहां पर आपको मेंशन करवाऊंगा, that zinc, cadmium and mercury, these three elements have fully filled, this three elements have fully filled n minus one d orbital, यानी इन n minus one d orbital के अंदर आपको पूरी तरीके से फुल 10 इलेक्ट्रॉन्स भरे हुए दिखाई दे रहे हैं। इन सब के अंदर आपको 10 इलेक्ट्रॉन्स भरे हुए दिखाई दे रहे हैं। देयरफॉर क्या ये हमारे डी ब्लॉक एलिमेंट की डेफिनेशन में फिट बैठ रहे हैं? क्योंकि डी ब्लॉक एलिमेंट तो हमें बोलता है कि डी ब्लॉक एलिमेंट वो एलिमेंट होते हैं जिनमें डी ऑर्बिटल इनकम्प्लीट हो, लेकिन यहां तो कंप्लीट है। देयरफॉर इन तीन एलिमेंट्स के लिए एक अलग से नाम दिया गया। Therefore these are called as pseudo, pseudo transitional elements. These are called as pseudo transitional elements. इन्हें सूडो transitional elements बोला गया है। ये नकली होते हैं, फेक होते हैं। क्या ये बात मेरे प्यारे बच्चों को समझ में आई? तो ध्यान रखना, रेस्ट ऑल, बाकी सारे D block element, rest all D block element are called as transitional element, rest of them are called as transitional elements. बाकी सबको आप transitional elements बोलोगे, लेकिन इन तीन को आप सूडो बोलोगे, नकली बोलोगे। तो यहां पर मुझे इसकी याद इसलिए आ गई क्योंकि यहां पर जैसे मैंने आपको बोला, यहां पर जैसे मैंने आपको बोला मेरे प्यारे बच्चों कि आ, इनके पास में हाई टेंसाइल स्ट्रेंथ होती है, हाई कंडक्टिविटी होती है, मेलिएबल होते हैं, डक्टाइल होते हैं। जिंक, कैडमियम और मरकरी थोड़े से इनके मुकाबले कमजोर होते हैं। यानी अगर मैं बोलूं कि जिंक के पास हाई टेंसाइल स्ट्रेंथ है, नहीं। क्या जिंक मेलिएबल एंड डक्टाइल है? इतना नहीं। क्या मरकरी बहुत ज्यादा बॉइलिंग पॉइंट वाला है? नहीं। They do not have high melting and boiling point even, they do not usually. बाकी सबके पास में तो high melting and boiling point होता है, high melting and boiling point होता है। बाकी सबके पास में तो आपका high melting and boiling point होता है। लेकिन जिंक, कैडमियम और मरकरी का होगा क्या? नहीं। जिंक, कैडमियम एंड मरकरी का बॉइलिंग पॉइंट, मेल्टिंग पॉइंट भी कम होगा, कम सोनोरस होंगे, होंगे ही नहीं, इनफैक्ट मेलिएबल डक्टाइल होंगे ही नहीं। मरकरी तो लिक्विड है रूम टेम्परेचर पे, मरकरी तो रूम टेम्परेचर पे लिक्विड है, कहां उसकी पतली शीट बनाओगे, कहां उसके लंबे लंबे वायर बनाओगे, कहां उसको टन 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 करके बजाओगे। इनफैक्ट उसकी कंडक्टिविटी भी कम होती है। तो जिंक, कैडमियम और मरकरी मेरे लाडलो, मेरे गुलजारी लालो, मेरे बच्चों, मेरे बकूड़ो, सूडो ट्रांजिशन एलिमेंट्स होते हैं, इसलिए उनके पास में ये प्रॉपर्टीज नहीं होती, और अगर होती भी है तो बहुत कम होती है। क्या ये पॉइंट समझ में आ गया मेरे प्यारे बच्चों को?
क्या इसके अंदर कोई दिक्कत? नाउ गाइस, ये जो आपके सामने टेबल बना हुआ है, ये बेसिकली टेबल बताता है कि आपके जो ये ट्रांजिशनल मेटल्स हैं ये रूम टेम्परेचर पे सॉलिड होते हैं, और अगर कोई चीज रूम टेम्परेचर पे सॉलिड है तो उसका अपना खुद एक लेटाइस स्ट्रक्चर होगा। याद करो आप लोगों ने सॉलिड स्टेट्स नाम के चैप्टर में पढ़ा था कि जो हर सॉलिड होता है, जो आपका हर सॉलिड होता है, सॉलिड आप कैसे बनाते हो? आप बनाते हो सॉलिड के अंदर एटम्स होते हैं या मॉलिक्यूल्स होते हैं या पार्टिकल्स होते हैं, और वो पार्टिकल्स एकदम इस प्रकार क्लोजली पैक्ड होते हैं। लेकिन हमने सॉलिड स्टेट में सीखा था कि गुरु ऐसा नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ऐसा कदापि नहीं है। एक्चुअली ये जो होते हैं ये इस प्रकार से थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर के अंदर होते हैं। एक्चुअली ये लोग क्या होते हैं, एक्चुअली इस प्रकार से थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर के फॉर्म में होते हैं। और यहाँ पर आपको एक एटम यहाँ दिखता है, एक एटम आपको यहाँ दिखता है, एक एटम यहाँ दिखता है, एक एटम यहाँ दिखता है, इस प्रकार एक एटम आपको यहाँ दिखता है, एक एटम यहाँ दिखता है, एक एटम यहाँ दिखता है, एक एटम यहाँ दिखता है। और कभी-कभी किसी-किसी के अंदर, जैसे मान लो ये फेस सेंटर यूनिट सेल हुआ, तो फेस सेंटर यूनिट सेल में एक यहाँ मिलेगा, एक यहाँ मिलेगा, एक फ्रंट में मिलेगा, एक इधर मिलेगा, एक इधर मिलेगा, एक इधर मिलेगा। तो ये तुम्हारे यूनिट सेल कुछ इस प्रकार से बनते हैं। तो इस प्रकार जब एक यूनिट सेल, ये तुम्हारा क्या है, it is a single unit cell, और ऐसे लाखों करोड़ों अनकाउंटेबल यूनिट सेल मिल मिलके एक बड़ा सॉलिड बनाते हैं। तो बेसिकली क्या बनाते हैं, ये एक प्रकार का लेटाइस फॉर्म में रहते हैं। इसको क्या बोला जाता है, लेटाइस स्ट्रक्चर। इसको क्या बोला जाता है मेरे प्यारे बच्चों, लेटाइस स्ट्रक्चर। देखो जैसे मैं आपको और अच्छे से समझाऊं, ये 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 और ये। अब जब आप इसको कनेक्ट करोगे मेरे प्यारे बच्चों, मेरे बकूड़ों, मेरे गुलजारी लालो, तो देखो आप इसे कैसे कनेक्ट करोगे। देखो इसको इससे जोड़ा, इनको सबको आपस में जोड़ दिया, इनको सबको आपस में जोड़ दिया, इनको जोड़ दिया, इनको जोड़ दिया, इसको जोड़ा, इसको जोड़ा, इसको जोड़ा, इसको जोड़ा, जोड़ा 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 जोड़ा, फिर इसको इससे जोड़ा, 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 इसको इससे जोड़ा और इसको इससे जोड़ा। अब आप देखो कि सारे यूनिट सेल बन गए, तीन दिख रहे हैं आपको। देखो आप देखो आपकी नजरों के सामने एक नहीं, दो नहीं, बल्कि तीन तीन यूनिट सेल है। तो कुछ ऐसे दिखते हैं तुम्हारे सॉलिड, तुम्हारे मेटल भी कुछ ऐसे दिखते हैं। जब आप अपने मेटल को एकदम जूम करके एकदम हाई अल्ट्रा माइक्रोस्कोपिक लेवल पे देखोगे, तुम्हारे मेटल के अंदर तुमको तुम्हारे सारे मेटल इस प्रकार अरेंज दिखेंगे, सारे मेटल के एटम जो है वो इस प्रकार अरेंज दिखेंगे। तो यहां पर हमें यह जानना है कि कौन-कौन सा अरेंजमेंट हो सकता है। जैसे आप लोगों ने देखा होगा इस अरेंजमेंट को एफसीसी बोलेंगे, क्योंकि यहां पर एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात और आठ एटम तो कॉर्नर पर है, लेकिन एक, दो, तीन, चार, पांच और छह एटम आपके फेसेस पर भी हैं। उस प्रकार आपने ऐसा बीसीसी देखा होगा, एक यूनिट सेल ऐसा बन गया, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, यहां को एक बिल्कुल बॉडी के बीचों बीच हो गया, इसको बीसीसी बोलेंगे। फिर आपने हेक्सागोनल अरेंजमेंट देखा होगा कि छह एटम यहां होते हैं, तीन एटम बीच में होते हैं, फिर छह एटम यहां होते हैं, इसको एचसीपी अरेंजमेंट बोलते हैं। इसी अरेंजमेंट को CCP close cubic packing arrangement भी बोलते हैं। तो ये हम लोगों ने सॉलिड स्टेट में सीखा था। तो हमें यहां पर यह ऑब्जर्व करना है कि इनमें से किसका कौन सा अरेंजमेंट होता है। अब आप यहां पर देखो, स्कैंडियम का अरेंजमेंट हेक्सागोनल क्लोज की हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग भी होता है और इसका यूनिट सेल बीसीसी टाइप का होता है। यानी आपका जो हेक्सागोनल स्कैंडियम जो होता है इसका अरेंजमेंट एचसीपी या सीसीपी टाइप का होता है, यानी हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग भी करता है और क्लोज क्यूबिक पैकिंग भी करता है। और इसके अंदर एक यूनिट सेल में छह एटम होते हैं, एक यूनिट सेल में छह एटम होते हैं, यानी कि हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग टाइप। जब हम लोग टाइटेनियम को देखेंगे तो गाइस टाइटेनियम का एचसीपी अरेंजमेंट होता है, इसके एक यूनिट सेल में छह एटम होते हैं। वेनेडियम का बीसीसी अरेंजमेंट होता है, इसके एक यूनिट सेल में दो एटम होते हैं। क्रोमियम का बीसीसी और सीसीपी दोनों हो सकता है। हमारी एनसीईआरटी इसे सिर्फ बीसीसी मानती है तो हम भी इसे बीसीसी मान सकते हैं। और इसके एक एटम में, एक यूनिट सेल में इसके दो एटम होते हैं। फिर तुम्हारा मैग्नीज, देखो मैग्नीज के इसमें एक्स लिखा हुआ है। अब गाइस मैग्नीज पूरी डी ब्लॉक एलिमेंट में तुमको परेशान करेगा। मैग्नीज सबसे ज्यादा पनौती है, ये इतना परेशान करेगा भी अपन मेल्टिंग पॉइंट और एटमाइजेशन की इंथैल्पी देखेंगे उसमें भी उंगली करेगा। मैग्नीज उंगलीबाज आदमी है। तो यहां पर देखो मैग्नीज का एक कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर है। एनसीईआरटी बोलती है एक्स, एक्स का मतलब क्या है, एक टिपिकल मेटल, अपना खुद का एक अलग टाइप का स्ट्रक्चर है इसका, इसका एक अलग ही अल्टा अपने आप का स्ट्रक्चर है। ना एफसीसी जैसा दिखेगा, ना एचसीपी दिखेगा, ना सीसीपी दिखेगा, अलग ही टाइप का कॉम्प्लेक्स है। इनफैक्ट इसके एक यूनिट सेल में आपको 58 एटम्स दिखाई देते हैं। फिर आयरन, आयरन मस्त आदमी है, बीसीसी, एचसीपी, सीसीपी सब दिखाई देता है। नंबर ऑफ एटम अगर बीसीसी वाला स्ट्रक्चर दिखा रहा है तो दो, अदरवाइज छह छह। कोबाल्ट, कोबाल्ट भी मस्त आदमी है, एचसीपी, सीसीपी दोनों दिखाता है, छह एटम या चार एटम हो सकते हैं। निकल एच, सीसीपी, एचसीपी चार या छह एटम, कॉपर सीसीपी चार एटम, जिंक एचसीपी छह एटम। समझ में आ रही मेरे प्यारे बच्चों? इस प्रकार ये लोग इस तरीके का स्ट्रक्चर दिखाते हैं। सर आपने वाइट्रियम फैमिली का भी सिखा दो। तो गाइस वाइट्रियम का एचसीपी स्ट्रक्चर छह एटम, जिरकोनियम एचसीपी स्ट्रक्चर छह एटम, नियोबियम बीसीसी स्ट्रक्चर दो एटम, मॉलिब्डेनम बीसीसी दो एटम, टेक्नीशियम एचसीपी छह atom, R U R H HCP CCP छह एटम चार एटम, पीडी पैलेडियम सीसीपी चार एटम, सिल्वर सीसीपी और एचसीपी दोनों, इसलिए चार और छह दोनों टाइप के एटम दिखते हैं। कैडमियम एचसीपी छह एटम। सर यहां पर आपने कैडमियम के बाद में लेंथेनम लिख लिया, ठीक है, मतलब हम लोग आ गए ये वाली सीरीज में, एचसीपी छह एटम, हैफनियम एचसीपी छह एटम, टेक्नीशियम बीसीसी दो एटम, टंगस्टन बीसीसी दो एटम, रेनियम एचसीपी चार एटम, ऑस्मियम एचसीपी छह एटम, इरिडियम सीसीपी चार, प्लेटिनम सीसीपी चार, गोल्ड सीसीपी चार और एचजी रोम्बोहेड्रल चार, क्योंकि लिक्विड होता है रूम टेम्परेचर पे। तो गाइस ये इनके रूम टेम्परेचर पे इनके स्ट्रक्चर्स होते हैं। This is how at room temperature इनका लेटाइस कुछ इस प्रकार दिखता है। सर क्या हमें याद करना है? नहीं। क्या हमें ये रट के रखना है? बिल्कुल नहीं, कदापि नहीं। ठीक है, चलो इसका स्क्रीनशॉट ले लो, सिर्फ नॉलेज के लिए है। JEE में आता है, कोई टाइम पास नहीं करता JEE में आपसे ऐसे सवाल पूछ के। NEET में आता है, और भी कई सवाल है वहां पूछने के लिए, और भी कई चीजें हैं। हाँ, बोर्ड एग्जाम में मोस्ट प्रोबेबल चांसेस तो नहीं होते, बट बेटा एक बार इनको ध्यान रख के चलो। जैसे कि मैंने आपको बताया मैग्नीज, इसका अपना एक कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर होता है, नंबर ऑफ एटम ज्यादा होते हैं। मरकरी रोम्बोहेड्रल होता है, चार एटम होते हैं, और पहले दस यानी आपके जिंक तक थोड़ा इंपॉर्टेंट पढ़ते हैं ये, क्योंकि हम लोग थ्री डी पर ज्यादा फोकस मारते हैं। अपार्ट फ्रॉम दैट इतना ज्यादा इसको करने की जरूरत नहीं। चलो इसको नोट करो, फिर हम लोग चलते हैं हमारी second property, that is melting point and enthalpy of atomization की तरफ।